और हम आज करेंगे paper start आपका paper first matric space लिस्टार्ट करने वाले हैं matric space में all lady मतलब जो paper आपका first basic term जो matric space का इसे अगा सब्यक्थी होदा तो बहुत ज्यादा question से पूछा जाता था उसका आल लेडी 25 पार्ट्स 25 पार्ट्स मैंने आल लेडी अपलोड कर दिया है और इस चैप्टर का matric space जो फर्स चैप्टर है उसका पूरा theorem definition example जितने होते सब कुछ मैंने 25 पार्ट में अगर कोई कुछ division आपको दिक्कत हो रही है तो जाकर फूल लेक्टर देखते हैं बहुत अच्छे से बता आ गया और आपको सबकूर समझने आ जागा बेर किसमें कोई doubts को आए गा ही नहीं तो आपको को time कम है तो आपको कहीं doubts आ रहे है तो जाकर आप लेक्टर देख सकते आपके पास time है ठीक है तो चलिए देखते है पहला हाँ मैं इस चेप्टर को मैं दो पार्ट में डिवाइड करूँगा हाँ 20 या 20 question कि कितना question हो सकता है तो 20 के round दोनों वीडियो में question को आपको question में mc question में लगवाँगा ठीक है तो एक बार आप जाईएगा discussion में और थ्वासा एक बार definition और जो example है उसको देख लीजिए अब बात करते हैं static specific definition क्या होते कंडिशन चार कंडिशन होते है आपको पता है non-negative condition होते हैं जिसमें डी एकस वाय जो ग्लेटर इकल दीजिए गडिए आपको और दीजिएग्डिशन होता है तीसरा होता स्यमेट्री कंडिशन होता है त्रिवाइब कि त्रियांग्र इंकवालेटी कंडिशन जो होता है यह चार कंडिशन होते हैं पार्ट वन में बताया गिए आपको डिफिनिशन मेर्टिक स्पिस का ऐसे को लगाते हैं यह भी स्लकुष करवाया गया तो आप जा के एक बाद देख लीजिए है चलिए पहला कोशन देखते हैं दा प्लपवर्टविंच थाइए प्लान जीआ को इस Cash लगने सम लेविक भी साओ उणे क्या रिख्ता सट ग्लेट गोजिए का इन्याथ Contract xd is metric space then d is called dash an d d क्या होता है metric होता है किस पर an x पर absence निकरेक्ट है function relation of metric space incorrect question of 4 देखिए which are the following is not a metric space ठीक है तो यह देखिए dxy is cut to mod x plus mod y यह कौन सी condition को fail करेगा इसको question को आप try करिए लगाईएगा यह भी और भी दोनों यह metric space form ना करते हैं तो इसका जो third condition आपका है second condition टेंगुलर नल condition वही फिल करता है तो यह भी metric space form नहीं करता है यह भी नहीं करता है the usual metric on R is defined as usual matrix form equilibrium भी बोलते हैं तो simple है mod x minus y dxy is cut to mod x minus y जो होता है आपका usual matrix होता है क्या होता है usual matrix होता है इसलिए आसका option number first का हो जाएगा correct हो जाएगा b c d क्या है आपका incorrect हो जाएगा तो वीडियो इसको note down के लिए next question हम देखते हैं ठीक है आई हम next question देखते है next question तो first question देखिए six question हमने देखिए let xd be a metric space which of the following is not metric on x आपको पता है कि d xy metric space है उसमें एक पॉल्टी नमर से multiply कर देंगे तो भी का होगा metric space फार्म करता है metric space first option d1 xy is equal to k d xy metric form करेगा यहां पर क्या कि एक one plus divided के यह भी metric space फार्म करता है यह भी फार्म करता है यहां पर problem है option number d4 दे रखा है d4 xy is equal to one minus d xy divided by one plus d xy तो यह metric से साम नहीं करता है ठीक है आप इसकी property को check कर सकते हैं कोई दिक्रत नहीं है ठीक है कोशन आप सेबन देखिए the discrete matrix on non-impetious state x is defined बहुत simple question है discrete matrix की decision क्या होती है सबको पता है कि d xy जब x बराबाद x square to y होता है तो 0 होता है x not equal to y पर 1 होता है तो इस तरह अब जो metric space होता है क्या होता है उसे हम discrete matrix space होता है आप सेनम फर्स क्या है correct है बाकि जो आप सेनम बदी c d ही क्या है ROM है question हमें 8 देखिए let a is equal to a1 a2 an and b is equal to b1 b2 bn b any two points of rn then summation i vara 1 to 1 mod a i bi less than equal to i vara 1 to n x i ka square के power 1 by 2 and sorry यहां पर a i होगा इसका पावर होगा this in quality is called this in quality को क्या बहुते है first option काची in quality sorry काची in quality second काची स्वाज इंक्वाल्टी थर्ड मिन कौसी in quality और फौर्ट है होल्ड इंक्वाल्टी डिरेक्ट यह बुक्ट से results है काची जो आता है काची स्वाज इंक्वाल्टी होता है तो आफसन नमस से क्या है b correct है बाकि a c और d क्या है incorrect है एक question अच्छे से आप विडियों के माध्यां से जाईए देख लिए चाहिए समझी से कर लिजिए एक question आपको metric space कैसे मतलब दिखाना है शू करना है आपको question चार option दे रहेंगे उच्छा रहेंगा which of the following is not metric space चाहिए which of the following is metric space तो उसकी metric की जो property होती है वो फोर property dx y is greater than equal to zero dx y is equal to zero dy x is equal to y and dx y is equal to dy x and dx y is equal to dx z plus dy z वो property होती है इससे आप इसलिए चेक कर सकते हैं थीक है तो कोई निए कोई है इसमें से आपको fail कर गा property से कोई यह property fail को या आती है तो हम कर जाते हैं वो metric space firm नहीं कर रहा है चुलिए वीडियो स्टाफ करिए इसको note करिए हम नेश कोईशन चलते हैं अहीं नेश कोईशन देखते हैं कोईशन में देखते हैं कोईशन में देखिए और आया है let xd be a metric space which is not metric देखिए first option dx y mod x minus y यह आपको पता है यह matrix is firm करता है यह कोंसे matrix है ठीक है usual matrix है यहाँ पर क्या sign x minus y यह आपका discrete matrix यह भी firm करता है अगर मालेज यह कि x minus mod x minus y यह आपका usual matrix है यह फार्म करता है यहाँ पर प्रावलम है sign x minus y कर ठीक है तो यह आपको matrix से firm करेगा बाकी जो है आपका आप्सान कर रहा है क्योंको matrix से firm करता है question number 10 which of the following is true dx y summation i bar 1 by 2 का पावर i mod x i minus yi divided by 1 plus mod x i minus y is is fitulatmatic, ठीक है simple से definition है, इप्सान करती है यह आप सब्सक्राइब ही, बाकी जो आप सब्सक्राइब करें है आपके यह wrong है आप जाके बूग में देख सकते हैं कि fitulatmatic क्या होता है fitulatmatic space क्या होता है आप जाके देख सकते हैं तो यह आपका directly क्या है यह result है आ गुमारब श्राइक करने के रहुत तर धी लुग्ष्ण के लोगे protest by मेर हिरte राकी जोंड गोषुन ब्योंज में सिधे बुक का question है और अगा subjective होता है ति यह आप से प्रूब करने के लिए बहुत बार पूछा गया है ठीक है तो यह matrix को अच्छे से प्रेचालने जिए यह bounded होता है और matrix होता है bounded किसे होता है जो यहाँ पर variable M होता है उसी से क्या होता है यह bounded होता है एक जांपर एक में मैंने भी इसको करवाया है कोश्चिन देखें अब लेबाँ एक मैंपर एक मैंपर एक मैंपर एक मैं डिफांगर ओसच एक एक आप अपragenा इस ऑलैख स्टियो अप्रैज क्यों इस बीज़ अफर्ट्स शेख यह आपकर आपका मैंपर एक साइस इस फफ्रकार मैं आपको मैं ने चीछ अएप उस्टा यह भांदेण होता है फोई तो यहां से बाउंडेड मैक्स है क्या है इन बाउंडेड by किससे होता यह जो भी हम कोई रूर्न है यह पर क्या जाए ठाहता है पल average इस थांड़ तो एंडे डिशामन आप का जो को पाचानते हैं इसको यह क्या discuss matrix से पाचानते ही हैं यह तो होगा यह नहीं आपका option नमार जो फर्स्ट है यह correct है डी एक्स वाई इसकर न्माड में एक्स स्क्वार मैं स्कॉर मैस यह स्क्वार इसे भी बोलते हैं एक का फ़ीन देखिए इन इस्यूक्ट इंटरवल एक अमा बी इस नेवरा दा ओवियस है देखिए मैं आपको इंटरवल के बारे बाला देता हूं दॉर्ग इंटरवल एक आमा भी, open interval एक आमा भी, semi open और semi close, जब close होता है, तो वो इसको point को छोड़के, बाकि सारे point उसके क्या होते हैं, नेबर उट होते हैं, ऐसे मालेजे, close interval में, एक आमा भी को छोड़के, इसके सारे points क्या हैं, इसके नेबर उट होते हैं, तो इसका option बहुत easy है, आप इसको आजिली कर सकते हैं, ठीक है, फ़से option है, each of its points, except the end point, बिल्कुल है, इसके end point को छोड़के बारे सारे points काते हैं इसके neighborhood होते हैं अफ्षाने correct है, be each up its points बिल्कुल नहीं open interval होता है each up its end point हाना गलत, next है गलत अपका अफ्षान नमर डीबी क्या हो जागा है रहा हो जागा तो interval की में neighborhood समझे लिजिए कि अगर open interval है तो each up its points उसके neighborhood बनेगे जितने points हैं close जब भी होगा तो उसको exclude करके उसके सारे points क्या होंगे neighborhood होंगे ठीक है चलिए वीडियो स्टाइब करिए हम नेश कोशन चलते हैं ठीक है आई हम question नेश कोशन आप 14 देखते हैं in, are you, are you क्या हमारा isometric space है which up the following is incorrect इसमें से कौन सा option क्या है incorrect है बिल्कुल यह सारे क्या है neighborhood और limit point के directly results है यह आपको दम पुरा आप पढ़ रहे हो third year में आपको सब कुछी पता रहे है फर्स्ट देखिए R and Y are neighborhood of each up their points बिल्कु परेक्ट है set up natural number, set up rational number are not neighborhood of any up their point बिल्कु सही है set up natural number, set up integer, set up rational number इनके पास neighborhood नहीं होता है open interval a comma b is neighborhood of each up its points a b correct है और finite set neighborhood of each up its points बिल्कुल यहां पर गलत है finite set के पास neighborhood नहीं होता है यहां पर बोला जा रहा है कि इसके सारे points क्या है neighborhood होंगे आपसर नमर क्या है d correct है question 15 देखिए in let are you be the isometric space and a subset of r then choose incorrect क्या बोला गया? choose incorrect if a is equal to close interval a comma b then a का limit point close interval होता है interval जितने होते हैं सबका जो इसका derived set या limit point बोलिए a dash क्या होगा मतलब इसका a is equal to open interval एक हमा b है close interval semi open है semi close है तो सबका जो limit point यह डैस हो आएगा वो क्या आएगा close interval आता है देखिए question number correct है a is equal to set of rational number इसका set of rational number का limit point होता है set of real number होता है impetus set is not limit point बिलकुछ क्योंकि finite होता है final set के पास limit point नहीं होता है option number D finite set high limit point यहां पर wrong है finite set के पास limit point नहीं होते है क्योंकि उनके पास never root नहीं होते है तो option number क्या है आपका D correct है video stop कर लेजिए video stop करके note down कर लेजिए इस part में हमने 15 question किया next part में कुछ और इस question next part में कुछ और इभी status से question जो बनेंगे वह आपके लिए हम लेके आएंगे फिर मिलते हैं फिर नेस्ट वीडियो में तो तर थैंक्यू बाबाई उर्चर को उर्चर को उर्चर को